हेलो दोस्तों अन्यादर कुड़ न्यूस पिकस ट्राइम है लॉंच इन इंडिया जो की काफी अफॉर्डबल प्राइस पे होने वाली है राइट यह दोनों भी वाइक है यार बहुत ही अमीजिंग लुकिंग के साथ यह बाइक आती है और देखने में बहुत ही प्रीमियम इन मर लिद दोनों भाइक को क्या इन डोस्तों बात करेंगे कि यह दोनों भाइक आप पुं किहा आफॉर करती है क्या पाओर है क्या टार्क है टर्स्तास टांइलिंग अज सब के बारे में बात करेंगे सब करें एंट पार मीं क Miche बीडिए वे इन्ट परत रिव है जो भी होगी वो इंडिया हो में होगी विच वेरी कन्वेनियंट पॉर आल अफ तो दोस्तों बात कर लेते हैं सबसे पहले इसके इंजन और पावर की वैल मैं बता दू कि दोनों बाइकों में सेम इंजन यूज़ हुआ है जो कि है 398.15 cc का जो की प्रडूस करता है 40 PS की पा दोस्तों आपको पूरी LED लाइटिंग मिल जाती है राइट बाइब वायर है सिचेबल ट्रेक्शन कंट्रोल है ड्विल चैनल ABS है इम्मोर्डाइजर है तो और कस्ट क्लस्ट मिलता है आपको USB-C टाइप चारजिंग सॉकेट मिल जाता है और सेमी डिजिटल जो इसका इंस् कि इन बाइकों मापको क्या के डिफरेंस मिल जाते हैं सबस्क्राइब बात करते हैं स्पीट 400 की जो कि एक रोट और इंटेट थोड़ी बाइक बनाए गई है और अगर मैं स्क्रैंबलर 400 एक्स की बात करूँ तो वह थोड़ी ऑफ रोड को ध्यान में रखके बनाए गई है इसले दोस्तों अगर हम स्क्रैंबलर के वेट की बात करें तो वह 179 kg वेरस Prozent का जो वेट है वह 177 रोटो ईसी के सासथ है इनकी सीट हाइट में भी डिफरेंस है इसलिए दोस्तों जो इसका suspension travel है फोड़ा जादा है इसका 150 mm को मिल जाता है वेरा speed 400 में आपको 140 mm का travel मिलता है दोनों ही monoshock suspension के साथ आते हैं तो दोस्तों कर रम टायर की बात करें तो speed 400 में आपको 17-inch के alloy मिल जाते है फ्रेंट में आपको मिल जाता है 110 x 70 का टायर और बैक में आपको मिल जाता है 150 x 60 का और 150 का जो टायर है दोस्तों वह बहुत लगता है देखने में वीडियो में आपको बाइक इतनी बलकी नहीं लगेगी लेकिन अगर आप reality में देखोगे तो बाइक बहुत ही बलकी लगेगी उसे के साथ से दोस्तों करम Scrambler के टायर की बात करें तो आपको फिंट में मिल जाता है 19-inch का लओ और बैक में मिल जाता है 17-inch का लओ जो 19-inch का लओ वह आता है 100 x 90 के टायर के साथ और जो पीछे का आजाता है वो आता है 140 x 80 का जो कि काफी अच्छा है दोस्तों ग्रिप 300x में आपको मिल जाते है 320 mm की डिस्क जो की ब्रेकिंग के लिए ज्यादा बेटर होने वाली है as compared to 400 उसी के साथ दोस्तों अगर हम scrambler 400 की बात करें तो इसमें आपको nuggle guard मिल जाते है headlight protector मिल जाता है इसका जो handlebar है थोड़ा सा wide है तो यह सारे differences है जो आपको speed 400 और scrambler 400 में मिलते हैं और अगर मैं bike की बात करो तो या बाइक बहुत ही बड़ा लगती है काफी अच्छी बात है दोस्तों और अपको यह बाइक कैसी लगी और यह था एक चोटा सा वीडियो इस बाइक की स्पैसिफिकेशन के बारे में जल्दी इस बाइक की टेस्ट राइड लेंगे और आपको इन हैंट फील बताएंगे चला कर कि यार कैसा लगता है अगर वीडियो इंफोर्मेटिव रहो तो चैनल को सब्सक्राइब यह मन मच जाना और आम आपसे मिलेंगे किसी और वीडियो में तिल एन टिक क्यार बाइबाए और सी यू